Hey guys, welcome back to super fast English academy. दोस्तों, कल की आपकी जो वोकेबलरी की जो एक स्पेशली वीडियो बनाई थी ट्रिक बेस्ड, वो आपको बहुत अच्छी लगी थी। मैंने कल आपके सारे कमेंट पढ़े थे और बहुत अच्छा रेस्पॉन्स था, तो इसलिए अब ये सेकंड वीडियो आ चुकी है। देखिएगा, इससे पहले ग्यारह में ऑलरेडी आपको ऐसे कंटेस्ट करा चुका हूँ, आप कभी नहीं बोल सकते। अब मैं बारह स्टार्ट करता हूँ। देखिएगा, अगर आपको सीक्वेंस से बाईस अगर चार सौ पाँच सौ वोकेब अगर आपको याद कर लेनी है तो पहले जो मैंने आपको ग्यारह करवा दिए उनके Synonyms Antonyms भी हैं, उनको आप लिख पढ़ के आप याद कर लीजिएगा, वो आप करिएगा, ठीक है। इसके बाद ये सेकंड पार्ट है, इसे देखने के बाद उसको भी आप देख सकते हैं, लेकिन ये वोकेब का पूरा सेशन आपको देखना है यदि आपको स्पेशली आपके चार नंबर प्राप्त करने हैं तो। चलेगा, बढ़ जाते हैं। अब देखो यहाँ पर लिखा है कि पैंडेमोनियम, क्या लिखा है देखो, ये ये लिख रहा है पैंडेमोनियम। अब इसका मतलब होता है कोलाहलपूर्ण वातावरण, मतलब हो हल्ला हो रहा हो जहां पर। देखो आप ऐसे याद रखो, जैसे ये लिख रहा है पेंडे, ऐसा लग रहा है ये पंडा लिख रहा है और ये लिख रहा है मुनि। आप ऐसे समझो पेंडेमोनियम मतलब जो पंडा लोग होते हैं, जैसे आप वाराणसी में जाएंगे या इलाहाबाद में प्रयागराज में जाएंगे तो वहां पर पंडा आपको बहुत लोग देखने को मिलेंगे जो you know परमात्मा की जो है प्रार्थना करते हैं, उनकी जो है you know सेवा करते हैं। तो पेंडेमोनियम, अब एक बात सोचो, जहां पर पंडा और जहां पर मुनि लोग मिल जाएं, वहां का जो वातावरण होगा वो वहां के शंख दुनियों से लेकर के या फिर हवन कराएंगे वो, और, और वो मतलब हर तरह के जो है मंत्र उच्चारण करेंगे। तो इसलिए आप कह सकते हैं कि पंडा और मुनि जहां मिल जाएंगे वहां पर कैसा वातावरण हो जाएगा, वहां का नॉइजी हो जाएगा, रकस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रकस हो जाएगा, राइट। याद रहेगा नहीं हो जाएगा। चलो, और काम साइलेंस ये इसका उल्टा है। अब आगे बढ़ो, एक बार रिवीजन करवाऊंगा पूरे जो कल भी करवा दिए थे। अब देखो ये लिख रहा है बेलीकॉज। बेलीकॉज का मतलब होता है झगड़, झगड़ालू। बेली मतलब ऐसा लग रहा है बिल्ली, और आपको पता होगा हर घर में यदि झगड़ा होता है तो ये समझ ले कि मतलब कुत्ता बिल्ली की तरह लड़ाई होती है। जैसे सास बहू में अगर मान लो उनकी नहीं बन पा रही है तो उनमें जो लड़ाई होगी ये पक्का मान लो जिन घरों में नहीं होती वो तो खैर अच्छे घर हैं, बट होती है तो समझ लो कुत्ता बिल्ली तक कम ना पड़े में। तो इसलिए याद रखना बेली कॉज मतलब बिल्ली जो होती है वो कॉज होता है किसी भी लड़ाई झगड़े का, कॉज होता है क्या बिल्ली। तो याद रखेंगे झगड़ालू। बिल्ली कैसी होती है याद रखो, झगड़ालू होती है, तो बेली कॉज याद हो जाएगा, ठीक है। क्वेरलसम जो लड़ाई झगड़ा से संपन्न हो। एक है वॉर लाइक, मतलब वही युद्ध चल रहा हो धका धका, और भैया जो होता है you know बहू और सास, और जो बहू है वो सास के बाहर खींच खींच के मार रही है आजा, तो इसलिए आप थोड़ा याद रखिएगा, ठीक है। पैसिफिक एंड पीसफुल ये इसके उल्टे हो जाएंगे। अच्छा, अब इसे देखो कास्टिगेट, सभी को याद कराऊंगा, डांटना फटकाना, ऐसे समझो कास्टिगेट मतलब कास्ट की बात हो रही है। अब आपने देखा होगा जो ऊंची जाति के लोग होते हैं वो छोटी जाति के लोगों को डांटते हैं, फटकारते हैं छोटी छोटी बातों पर, वो कास्टिगेट करते हैं। क्या करते हैं? कास्टिगेट करते हैं, डांटना फटकारना। याद रहेगा कास्ट मतलब जाति, और छोटी जाति के जो भाई बहन है उनको बड़ी जाति के मतलब धौंस दिखाते हैं, वैसे अरे ज़्यादा मत बोल जाइए। तो आप याद रखेंगे कास्टिगेट मतलब क्या होता है कि छोटे जो लोग होते हैं उनको डांटना फटकारना, जाति, ऐसे आप याद रखो, ठीक है। मतलब रेप्रीमेंड, रेप्रीमेंड वही डांट फटकारना ही होता है।
रिबुक, ठीक है, रिबुक मतलब बकबक, ज़्यादा बकबक मत करियो, तो रिब्यूक हो जाएगा। एक है रेप्रीमेंड, तो ये हो जाएगा रेफरी, मतलब ऐसा समझ लो कि मतलब रेफरी बन गए मैच में, माने कोई ज़्यादा बोलेगा तो रेफरी क्या करता है, जो भी अगर कुछ गलत होता है क्रिकेट में जायज़ है उसको क्या वो डांटता फटकारता, तो याद रखो रेप्रीमेंड हो जाएगा। रिव्यू को ज़्यादा बकबक मत करो, नहीं मारूंगा, तो ये हो जाएगा कास्टिगेट। चलो आगे बढ़ जाओ, और उल्टा क्या हो जाएगा, प्रेज, प्रशंसा करना, वाह मेरे शेर, एक्सटॉल, वो भी प्रशंसा ही होता है। आगे देखो बेनीवोलेंट, बेनीवोलेंट का मतलब क्या होता है बताओ, दयालु होता है, मतलब काइंड होता है, ऑल ट्रस्ट होता है बेनीवोलेंट। अब ऐसे याद रखो, बेनी मतलब जो होता है बनिया, और बनिया मतलब भोले, मतलब बड़े ही भोले वाले होते हैं, तो बेनी यानी बनिया और वोलेंट मतलब भोले वाले। तो जो बनिया लोग होते हैं भोले वाले, वो कैसे होंगे बताओ, वो दयालु भी होंगे, तो याद रखो बनिया खुसे गए होंगे। तो याद रखना बेनीवोलेंट का मतलब होता है जो बनिया होते हैं वो कैसे होते हैं, बड़े ही भोले वाले होते हैं, मतलब दयालु होते हैं, एकदम काइंड पर्सन होते हैं और ऑल ट्रस्ट होते हैं। याद हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा spiteful and spiteful and malicious. चलो आगे बढ़ जाओ, आगे याद हो जाएगा, टेंशन मतलब। एक है डेट्रीमेंटल, डेट्रीमेंटल का मतलब होता है हानिकारक। याद ऐसे करेंगे कि डेट्री ऐसे समझो डॉक्टर लिख रहा है और ये लिख रहा है मेंटल। अब एक बात बताओ, अगर कोई भी आपको कोई परेशानी हो गई है, <clears throat> सपोज करो किसी का कोई कैंसर हो गया, अब कोई डॉक्टर है और वो क्या है मेंटल है। अब कोई मेंटल डॉक्टर यदि किसी रोग का इलाज करेगा तो जाहिर है वो एकदम हानिकारक, कुछ ना कुछ तो जरूर हानि हो जाएगा, कुछ ना कुछ जरूर क्या हो जाएगा बताओ, एकदम क्या हो जाएगा, ऑब्नॉक्सियस हो जाएगा, बेलेफुल हो जाएगा, मतलब हानिकारक, ऑब्नॉक्शियस। वैसे भी देखो ओ ओ no oh no oh no मतलब समझो कुछ ना कुछ हानि है गई। इसके बाद देखो बेलेफुल, ऐसे समझो बेले मतलब बेला, दूध को बेला। अब बेला अगर फुल है जाए तो जायज़ है कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी, दूध जो है वो फैल जाएगा, हानि हो जाएगा दूध का, ठीक है। तो बस याद ही करना है। बाकी अगर आप ट्रिक बेस्ड किसी वोकेबलरी को याद करते हैं तो उसका प्रोनाउंसिएशन समझो एकदम मतलब उसकी तो कुछ मजबूत एकदम गल गंदा हो जाता है, राइट। तो ये हो जाएगा डेट्रीमेंटल, मतलब डॉक्टर है मेंटल है और किसी का इलाज करेगा तो हानिकारक, बेले फुल हो ना, बेला भरेगा और दूध फैल लो लपर ही लपर। चलो अब आगे बढ़ जाओ, फेवरेबल प्रॉफिटेबल, ये इसका Antonyms हो जाएगा। आगे देखिएगा, आगे है कैनोरस। अब कैनोरस का मतलब होता है मधुर। याद ऐसे करो, ये लिख रहा है कैन मतलब कान और ये लिखा है रस मतलब रस। अगर कान में अगर किसी के रस डालोगे तो कैसा है बताओ, मधुर सुनाई देगा। कैसा सुनाई देगा, मधुर सुनाई देगा। तो कैनो मतलब कान में अगर काऊ के रस डाल दिया तो वो बड़ा मधुर सुनाई देगा उसको, ठीक है, क्योंकि रस भी बड़ा ही मधुर होता है, एकदम मीठा। वैसे कुछ होगा नहीं ऐसे तो गड़बड़ है, वैसे झूठ बोल रहा हूँ, लेकिन आपको याद कर लेना, अगर कान में रस आ गया कैनोरस, देखो जब भी आप इसे बार बार पढ़ लेंगे ना मेरी, मैं जो बोल रहा हूँ, तो वर्ड जब भी कभी कैनोरस दिखेगा आपको सीधे सीधे ही वही आंसर आ जाएगा कि भाई ये मैलीफ्लस है या डल सेट है, तो और उल्टा हो जाएगा हार्ट्स बिटर।
वो मधुर अपने आप याद हो जाएगा। एक है देखो प्लमेट, प्लमेट का मतलब होता है नीचे की ओर तेजी से गिरना। सर इसे कैसे याद करेंगे? ऐसे याद रखो ये प्लमेट ऐसा लग रहा है मतलब प्लेनेट लिख रहा हो, और प्लेनेट आप याद रखेगा, प्लेनेट देखो ऊपर होता है आकाश में, और वो अगर टूट गया तो नीचे कैसे आएगा बताओ? बहुत तेजी के साथ में आएगा, बड़े ही स्पीड के साथ में नीचे गिरेगा, तो याद हो जाएगा प्लंज। एकदम ऐसे समझो कि प्लंज है ना, एक प्लंज कैसे याद करोगे है ना, ऐसे कर लो लंज, लंज पंज, अब कुछ भी याद करो। एक है स्लम्प, मतलब स्लिप हो गया, वो स्लम्प लंप ले गई, और ऊपर से अगर नीचे जायज है कुछ चीज गिरेगी तो वो स्लम्प स्लिप है गई, मतलब कुछ भी आप याद रखो तो प्लंज हो जाएगा, स्लम्प हो जाएगा, एंड प्लमेट हो जाएगा, मतलब ऊपर से नीचे, नीचे, नीचे की ओर तेजी से गिरना। एक है देखो नाइव, नाइव का मतलब होता है सीधा एकदम निष्कट, ऐसे याद रखो नाइव, नाइव ऐसा लग रहा है ये नौवा लिख रहा हो, मतलब नाव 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 नौवा कुछ भी याद रखो। देखो नाव जो होती है ना वो एकदम सीधी डायरेक्शन में चलती है, अब जाना है इधर और यहाँ से लेकर के चल रही है, तो अगर इधर उधर जाएगी तो जायज है अपनी डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच पाएगा। तो ये लिख रहा हूँ नाइव मतलब एकदम से नाव है, अब नाव एकदम सीधे जाती है, या फिर ऐसे तो नाइव मतलब नाई है, नाई मतलब नौवा, अब जायज है वो भी बाल अगर काटेगा तो एकदम वो एकदम सीधे स्वभाव का होगा, निष्कपट होगा कि भाई मेरे हो गए दस रुपया, फटाफट जल्दी से दे दो। आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि आप जरूर कमेंट करके बताओ कि आप किसी जो है दुकान पर, नाई की दुकान पर पहुंच गए और पता चला कि डेढ़ सौ रुपये में बाल ही बाल कट रहे हैं, तो अब ऐसा कभी हुआ है कि आपके साथ? एक्सपीरियंस आप जरूर बताएं, ऐसा हो जाता है। एक है एक्सटॉल, मैंने ऊपर भी दिया था प्रेज एक्सटॉल। एक्सटॉल का मतलब होता है प्रशंसा करना। ऐसे समझो एक्सटॉल ऐसा लग रहा है, ये लिख रहा है एक्सटॉल का लिख रहा है कि एक्स माने एक्स्ट्रा, टॉल माने लंबा। जब कोई एक्स्ट्रा अगर लंबा है, इतना लंबा है ठीक है, लेकिन अगर वो एक्स्ट्रा लंबा है तो जाहिर है सब लोग उसकी प्रशंसा करते हैं। जैसे मैं आपको याद दिलाता हूँ कि जैसे कोई सब बफर लगा हुआ है, शादी विवाह चल रहा है बफर, अब वहां पर सपोज एक्स्ट्रा टॉल कोई आ गई, अब वो भैया मतलब सभी की लंबाई तो वही मतलब गोंटू गोंटू सी है, और एक जो है उसकी हाइट मतलब बहुत ज़्यादा ऊंची है, तो सब लोग उससे देख रहे हो वो मैया जी का है। तो याद रखना एक्सटॉल मतलब सभी लोग उसकी प्रशंसा करेंगे, वाह भाई वाह, क्या, क्या मतलब भगवान ने बनाई है, बड़ी फुर्सत थी। तो याद रखना एक्सटॉल का मतलब होता है प्रशंसा करना, एक्स्ट्रा टॉल होगा तो वो मतलब प्रशंसा हो जाएगा, मतलब वही हो जाएगा अप्लॉज, अपलॉड हो जाएगा, प्रेज हो जाएगा, ठीक है। कंडेम तो उसका मतलब उल्टा हो जाएगा, एंड डिनाउंस, नाउंस को डिनाउंस कर देना। एक देखो बेमन, बेमन का मतलब होता है शिकायत करना। अब आप इसे याद कैसे करेंगे? अब याद देखो बेमन, बेमन का मतलब होता है शिकायत करना। अब ऐसे याद रखो कि जैसे अब एक घर में शादी हो गई ना, बहू आ गई और उसकी सासू माँ है। अब जाहिर है सासू माँ ने कुछ गड़बड़ कर दिया, मतलब कुछ गलत काम कर दिया, तो जाहिर है जो उसकी जो बहू है, जो नई नवेली बहू आई है, वो जो है अपने हस्बैंड से शिकायत करने में एकदम बेमन के साथ में शिकायत करेंगी कि पता ना है, अगर भाई पता चल गई तो जायज़ हमने रेल बनाया देखो मेरी। तो आप याद रखेंगे बेमन का मतलब होता है कि बेमन के साथ में क्या करने हैं आप, शिकायत कर रहे हैं किससे, बहू शिकायत कर रही है हस्बैंड से, और अगर उसे इसलिए बेमन से कर रही है कि भाई ज़्यादा ही मतलब हद है गई अब तो, अब तो कहनी पड़ेगी। और जैसे उसे पता चला सास को कि इसने मेरी शिकायत मेरे बेटे से की है, तो ध्यान रखो फिर, हाँ तो समझ गए होंगे। तो बेमन का मतलब होता है बेमन से मतलब शिकायत करना, इज that clear. वही होता है कंप्लेन करना, है ना। बेवेल, बेवेल मतलब वही एकदम भाभी, भाभी शिकायत कर रही है, तो बेवेल मतलब ऐसा भाभी लिख रही है। और देवर भाभी का तो रिश्ता एकदम लॉलीपॉप है। चलो अब याद रखो ये है पॉपर। पॉपर का मतलब होता है गरीब। देखो सर मेरा मतलब बिल्कुल भी आप जानते हैं कि मतलब गलत नहीं है, बस ये याद ही करना है, ठीक है। अब देखो पॉपर ऐसे लग रहा है मतलब पॉपर मतलब पॉपो, क्या लिख रहा है ये, पॉपर मतलब पॉपो। अब सपोज करो आपने देखा हो आप गाड़ी ड्राइव करते हैं और आगे का कोई गरीब कोई पुअर आ गया, तो जाहिर है गाड़ी कितनी पौ पौ कर लियो चाहे पौ पौ कर लियो, मतलब वो हटेगा नहीं। आप याद रखना पौ पौ कब की थी, गरीब के सामने आपने गाड़ी को रोका था, वो पौ पौ कर दी थी, ठीक है। तो पॉपर हो जाएगा, बताओ पॉपो मतलब क्या हो जाएगा, गरीब हो जाएगा, मतलब पुअर हो जाएगा, डेस्टिट्यूट हो जाएगा। अब आगे है अबेंडन मतलब छोड़ देना, त्याग देना, मतलब लीव या रिनाउंस कर देना। अभी देखो ऐसे करो, अगर किसी चीज को आपने बैन कर दिया है, क्या कर दिया आपने, बैन कर दिया है, तो डॉन भी उस चीज को क्या कर देगा, छोड़ देगा, त्याग देगा। भाई बैन ही हो गई तो अब उसका क्या, न तो मैं उसे इस्तेमाल कर सकता हूं। तो याद रखना अबेंडन मतलब छोड़ देना, त्याग देना, मतलब लीव, रिनाउंस, और उल्टा हो जाएगा रेस्ट्रेंट हो जाएगा एंड एब्स्टिनेंस हो जाएगा। आगे देखो फियास्को, फियास्को मतलब हो गया असफलता। ऐसे लग रहा है मानो ये फीस लिख रही हो और स्कूल मतलब स्कूल की, अगर आप स्कूल की फीस नहीं दोगे तो स्कूल के टीचर क्या करेंगे, आपको फेल कर देंगे, मतलब असफलता प्राप्त होगी आपको, तो मतलब फेलियर हो जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा, उल्टा सक्सेस अचीवमेंट हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं, अब आगे आपके सामने है और वो है देखो डिफाइल। क्या लिख रहा है ये बताओ जल्दी से, ये लिख रहा है डिफाइल। अब एक बात देखिएगा, इसका मतलब दूषित करना मतलब डर्टी, गंदा कर देना। अब आपको पता होगा आजकल के जो नेता लोग हैं ना, उन्होंने फाइल को क्या कर दिया, एकदम डिफाइल कर दिया, सभी को गंदा कर दिया। उन सभी के रिकॉर्ड्स ऑलमोस्ट जो गंदे नेता हैं, जो भ्रष्टाचारी नेता हैं, भ्रष्टाचारी नेता है ना, उनका जो रिकॉर्ड है वो फाइल है वो कैसा एकदम डिफाइल, एकदम दूषित कर दिया उन्होंने। तो याद रखेंगे मतलब क्या हो जाएगा, डी बेस हो जाएगा, उनका बेस अच्छा नहीं है, डर्टी है, गंदा डर्टी हो जाएगा। अपग्रेड एंड एस्ट्रीम, ये उसका उल्टा हो जाएगा। एक और देखो ऐसे, ए डबल एस एस ए, ऐसे का मतलब होता है मूल्यांकन करना, मतलब एग्जामिनेशन या इवेल्युएशन। आप ये ऐसे आप याद रखो, ये लिख रहा है ऐसे। अब जायज है ऐसे मतलब ऐसा लग रहा है कोई निबंध संबंधित है। अब निबंध यदि आपने लिखा है तो जायज है उसका मूल्यांकन किया जाएगा, उसका इवेल्युएशन किया जाएगा, एग्जामिनेशन किया, किया जाएगा कि भैया आपने ऐसे सही लिखा है कि नहीं लिखा। तो याद रखेंगे ऐसे का मतलब क्या हो जाएगा, मूल्यांकन करना। चलो ये सब याद हो गया। इग्नोरेंस एंड निग्लेक्ट वो इसका उल्टा हो जाएगा।
बाकी रिमेन है वो मैं आपको कल करवा दूंगा। अब, अब मैं ऐसा करता हूँ, कल वाले जो मैंने करवा दिए उनको मैं एक बार जल्दी से आपको रिवीजन करवा देता हूँ। और ट्रिक है ये कभी कोई भूलता नहीं है। काजल, काजल तुम सिर्फ मेरी हो और काऊ की ना ऐसा के, तो याद रखना चापलूसी करना, काजल की चापलूसी करोगे यदि आपको एक्टर बनना है तो, एक्ट्रेस। पेन से, अब देखो भोले बाबा आपको पता है सिर्फ माने भोले बाबा, अब भोले बाबा है पेन दे दो तो भोले बाबा कह रहे भैया जिक आएगा, अब वो बेचार मग्न हो गए कि मैं इससे लिखूं तो लिखूं क्या, मतलब थिंकिंग एकदम डीप थिंकिंग हो गया। एक है फ्रेल मतलब कमजोर, अगर आप रेल में और फ्री में यदि आप यात्रा करोगे तो रेल यानी रेल मिनिस्ट्री वो क्या हो जाएगी, कमजोर हो जाएगा, वीक फ्रेजाइल हो जाएगा। सावंत, राखी सावंत कैसी अपने आप को बुद्धि एकदम ऐसे समझते हैं, मी सबके बुद्धि वाली, ब-, जबकि ऐसा नहीं है, सब लोग एक नंबर की मतलब क्या बोले, तो सावंत मतलब याद रखना बुद्धिमान समझती है अपने आप को। सेज और मास्टर, ठीक है, सेज मतलब सेजन पे बैठे सैया। अब जो सैया जी होते हैं वो अपने आप को एकदम सावंत समझते हैं, मतलब बुद्धिमान समझते हैं। मास्टर साहब। एक है रांची मतलब वही रांची। अब रांची जो शहर है वो एकदम घटिया शहर नहीं है। और ये देखो वैसे भी ये देखो एक, ये एक लग रहा है बावड़ी और एक लग रहा है फिल्दी। अगर आप प्रोनाउंसिएशन को देखोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। मैं इसे बावड़ी पढ़ रहा हूँ तो बावड़ी वैसे भी अगर कोई बावड़ा होगा या बावड़ी होगी, जाए ऐसा कुछ ना कुछ घटिया होगा जरूर, उसी को हम बावड़ी बोलते हैं, फिल्दी हो जाएगा। आगे देखो, आगे है डेवियस। डेवियस मतलब देवी माता के लिए अगर आपको जाना है पैदल तो जाए उसका जो रास्ता होता है वो इनडायरेक्ट होता है, मतलब घुमावदार। एपोजी, एपोजी मतलब शिखर होता है, पॉजी मतलब जायज है पाम पकड़ ले भैया। अब नेता लोग जो होते हैं अगर वो शिखर तक पहुंचना है उनको, अगर आप उन्हें जीतना है तो जायज है वो पैरों में भी पड़ जाएंगे, ओ मैया ओ भौजी भौजी। तो याद रखना मतलब उसे बोलते हैं जेनिथ या पनाकल। कई सारी जो कोचिंग्स होती है उनका नाम भी होता है। कैप्रिशियस बहुत जल्दी बदलने वाला, कैप माने होता है टोपी और प्राइस मतलब समझ लो कैप और प्राइस, कैप की जो प्राइस होती है बहुत जल्दी जल्दी क्या होती है जो है फिकलिंग होती रहती है, चेंज होती रहती है। एक है इसमें ट्रैंक्विल ट्रेन, यानी ट्रेन के अंदर जो कुली होता है वो एकदम शांत बैठा रहता है भैया, उसे ये लगा रहता है कि अगर मैं ज़्यादा बोलूँगा और कोई आ गया शन की तो याद रखना मेरी रेलम पेल बना देगा। तो याद रखना शांत मतलब काम कूल हो जाएगा वो। आगे देखो गरम पी, अगर आप किसी से बोलोगे कि भैया ये चाय है और इसे गरम पी जा, गरम पी गरम पी गरम पी, तो वो चिड़चिड़ा एकदम श्योरली ट्रिकुलेंट हो जाएगा, चिड़चिड़ा जाएगा। एक है इसमें कोवेन, कोवेनेंट समझौता, मतलब कौवा और आंट माने चींटी, कोवे और आंट, कौवा और चींटी के क्या हो गया, अग्रीमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। पेंडेमोनियम, अब जो पंडा लोग होते हैं और जो मुनि लोग होते हैं आपको पता होगा वहीं पर कोलाहल होता है वातावरण, क्योंकि वहाँ मंत्र उच्चारण होता है और उनके गीत भगवान के वो गाते हैं, तो पेंडेमोनियम हो जाएगा, मतलब रकलस नॉइज हो जाएगा। बेलीकॉज का मतलब होता है झगड़ा। अब सभी के घर में आपको बताओ बिल्ली जो होता है वो कॉज होता है किसी भी लड़ाई के बारे में, तो याद रखेंगे इस चीज को। अब देखिएगा ये रख रहा है कास्टिगेट, मतलब कास्ट के ऊपर जाए जाए बड़े लोग जो होते हैं छोटे भाइयों को क्या डांटते फटकारते हैं, तो रेप्रीमेंड रिव्यू करते हैं। आगे देखो बेनीवोलेंट, आप बनिया जो लोग होते हैं वो बड़े भोले वाले होते हैं, जायज़ है मतलब वो दयालु भी होंगे, तो दयालु हो जाएगा, काइंड हो जाएगा। आगे देखो डेट्रीमेंटल मतलब जायज़ है, एक मेंटल जो होता है वो डॉक्टर का यदि काम करे तो जायज़ है कुछ ना कुछ क्या हो जाएगा, बेलेफुल हो जाएगा, हानिकारक हो जाएगा। आगे याद रखो कैनोरस, अगर आप कान में रस डालोगे तो जायज़ आपको कैसा सुनाई देगा, मधुर सुनाई देगा, याद हो जाएगा। प्लमेट मतलब होता है प्लेनेट अगर ऊपर से नीचे आएगा तो बड़ी तेजी रफ्तार के साथ आएगा, स्लम्प, ठीक है, जंप मार के आएगा। एक है नाइब मतलब नाव, और नाव एकदम सीधी चलती है, ये ऐसे ही आपको याद करना है। एक्सटॉल मतलब अगर कोई बंदा एक्स्ट्रा है और वो टॉल है तो जाहिर है उसकी हर लोग प्रशंसा करेंगे। मैंने बफर वाला आपको एग्जाम्पल दिया था, ठीक है। बेमन, अब जाहिर है आपको पता था कि जो औरत थी, लेडीज थी, वो अपनी सास की बेमन से अपने हस्बैंड से शिकायत कर रही थी, तो वो कंप्लेन एंड बेबेल हो जाएगा। एक है पॉपर, और आपके जैसे कोई गरीब खड़ा है और आपकी गाड़ी आ गई तो आप पॉपो कितना भी कर लो वो नहीं हटेगा, मतलब गरीब ही तो खड़ा रहेगा कि भाई मुझको कुछ दे जाए, तो डेस्टिट्यूट होता है। एक है अबेंडन, अगर कोई चीज़ है बैन कर दी सरकार ने तो उसे डॉन भी उसे क्या छोड़ के चला जाएगा कि मेरे तो काम की ही नहीं है ये फैक्ट्री पर अगर उसने कब्जा कर लिया तो। एक है फियास्को, फियास्को मतलब अगर आपने स्कूल की अगर फीस नहीं दी तो जायज़ स्कूल वाले आपको फेल कर देंगे, तो वो फेलियर हो जाएगा। डिफाइल, जो नेता लोग होते हैं उनकी जो फाइल और रिकॉर्ड्स होते हैं वो एकदम दूषित, एकदम मतलब डर्टी होते हैं, तो याद रखेंगे वो डर्टी हो जाएगा। चलो तो डिवेस हो जाएगा, डर्टी हो जाएगा। एक है ऐसे, अब जाहिर है ऐसे अगर आपने लिखा है तो उसका मूल्यांकन किया जाएगा, एग्जामिनेशन एवेल्युएशन हो जाएगा। इग्नोरेंस नेग्लेक्ट ये इसका उल्टा है। चलिएगा, इसके बाद कल की वीडियो आने वाली है जो रिमेनिंग क्वेश्चंस है, इसका पहला पार्ट आप जरूर देखिएगा, काफ़ी मज़ा आएगा आपको। और ये सेकंड वाला है। आज की वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताना। देखिए अगर आप सपोर्ट देंगे ना तो मैं बहुत अच्छी ट्रिक बना करके मेहनत करके आपके सामने ज़रूर लेके आया करूँगा। एग्जाम तक मैं आपको काफ़ी, काफ़ी अच्छी वोकैब करवा दूंगा। अब एयरफोर्स नेवी कोई भी एग्जाम हो। चलो थैंक यू.